नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छी खुशखबरी है जो हिंदी में, हिंदी माध्यम से या अंग्रेजी माध्यम से पीएचडी करने की इच्छुक हैं। तो ये उत्तराखंड के नैनीताल में कुमाऊं विश्वविद्यालय है जो ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है, यानी कि नैक से ए ग्रेड प्राप्त यूनिवर्सिटी है जो कुमाऊं यूनिवर्सिटी है। ये 1973 की बहुत बड़े यूनिवर्सिटी है उत्तराखंड की। और यहाँ पर जो है इनके तीन ब्रांचेस हैं और साथ ही साथ इसके अंडर में ढेर सारे गवर्नमेंट कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज आते हैं। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर पीएचडी के नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। यहाँ पर देखेंगे एडमिशन से संबंधित, जब एडमिशन से संबंधित जो पहला जो, जो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा होगा उसको जब क्लिक करेंगे इस तरह से निकलेगा। ये कुमाऊं विश्वविद्यालय नैनीताल का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। इस नोटिफिकेशन को पढ़ने से ऐसे ज्ञात होता है कि कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा वर्ष 2019 की पीएचडी प्रवेश परीक्षा यानी कि रिसर्च डिग्री एंट्रेंस एग्जामिनेशन 2019 की परीक्षा के आवेदन पत्र विश्वविद्यालय के वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन आमंत्रित किए जा रहे हैं। वेबसाइट में पंजीकरण करने के उपरांत अभ्यर्थी को परीक्षा शुल्क जमा करना होगा। परीक्षा हेतु शुल्क दो हज़ार रुपये एवं 50 पोस्टल चार्जेस, इस तरह से 2050 रुपये आपको जो है ऑनलाइन, ऑनलाइन एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से दिनांक 7 फरवरी 2019 से 1 मार्च 2019 की रात्रि ग्यारह बज के पैंतालीस बजे तक ही जमा किया जा सकता है। शुल्क जमा करने के उपरांत अभ्यर्थियों को शुल्क सत्यापन हेतु 24 से 48 घंटों की प्रतीक्षा करनी होगी। इसके उपरांत अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना होगा, जिसकी अंतिम तिथि 3 मार्च 2019 निर्धारित की गई है। अंतिम तिथि के उपरांत आवेदन पत्र अथवा शुल्क जमा किया जाना संभव नहीं होगा। विस्तृत जानकारी विश्वविद्यालय के पोर्टल से प्राप्त की जा सकती है। प्री पीएचडी कोर्स वर्क 2018 परीक्षा का परिणाम शीघ्र घोषित किया जा रहा है, जिसे अभ्यर्थी कुमाऊं विश्वविद्यालय की वेबसाइट से डाउनलोड कर पीएचडी पंजीकरण की कार्रवाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो है इन्होंने सारे समाचार पत्र में दे दिया है। यहाँ पर, यहाँ पर जो है समाचार पत्र के माध्यम से भी देख सकते हैं। हम आपको ये बता रहे हैं साथियों, जो हम पोर्टल को देखने से, वेबसाइट पोर्टल को देखने से ऐसे ज्ञात हो रहा है कि अभी तक उन्होंने जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जिसको आपको आज से भरना है, इसकी जानकारी अभी तक वेबसाइट में नहीं दिया गया है, केवल एक नोटिफिकेशन ही दिया गया है। तो आप जो है आज यानी कि हो सकता है कि 11-12 बजे जब ऑफिस खुलेगा तो हो सकता है कि ये कुमाऊँ विश्वविद्यालय के जो प्रशासन है वो वेबसाइट पोर्टल में आपकी ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो लिंक है वो दे देगा और आज से ही आप प्रारंभ कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म जमा कर सकते हैं। सबसे पहले उन्होंने जो है फीस लेगा, उसके बाद में फिर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकेंगे। इस तरह की जानकारी नोटिफिकेशन में दिया गया है। तो आपको हमने जो है ये सूचना इसलिए दे रहे हैं ताकि आप नेट जेआरएफ क्लियर कर चुके हैं या नेट जेआरएफ करने जा रहे हैं, इसके पहले आप पीएचडी करना चाहते हैं, पीएचडी करने के इच्छुक हैं, या जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, ज़्यादातर विश्वविद्यालय में इंग्लिश मीडियम से पीएचडी होता है, लेकिन कुमाऊं विश्वविद्यालय में हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से पीएचडी कार्य संपादित किए जाते हैं, जहां पर आप जो है एडमिशन लेकर जो है पीएचडी कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यदि नेट जेआरएफ क्लियर नहीं कर पा रहे हैं तो उनके लिए तो बहुत अच्छी खुशखबरी है कि वो पीएचडी में एडमिशन लेकर जो है वो किस भारत के किसी भी विश्वविद्यालय या महाविद्यालय में Assistant Professor बनने की जो सपना है वो पूरा किया जा सकता है। नेट जेआरएफ हो या पीएचडी हो, दोनों की मान्यता लगभग बराबर है और यदि NET JRF and PhD है तो उनको Assistant Professor बनने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है। तो इसलिए जो नेट जेआरएफ कर चुके हैं उनके लिए तो बहुत अच्छी खुशखबरी है। हालांकि इसमें अभी सीट्स के बारे में नहीं दिया हुआ है कि किस विषय में कितना सीट उपलब्ध है या कौन-कौन से विषय पर पीएचडी होना है, ये जानकारी अभी वेबसाइट में नहीं दिया गया है। जैसे ही हमको सूचना प्राप्त होगी वैसे ही आपको जो है एक वीडियो और बनाकर आपको जो है ये सूचना देंगे ताकि आपको जो है भली भांति जानकारी हो सके। हम उस स्टूडेंट को धन्यवाद ज्ञापित करते हैं जिन्होंने हमें एसएमएस करके कुमाऊं विश्वविद्यालय में पीएचडी एंट्रेंस के नोटिफिकेशन जारी हुआ है इसकी सूचना दी है। Thank you दोस्तों कि आप लोगों को हम ये जानकारी प्रदान किए और आपने हमारे वीडियो को देखा और आप लाभान्वित हो रहे हैं। इसके लिए हमें खुशी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने सपनों को पूरा करें, नेट जेआरएफ क्लियर करें, पीएचडी करें और भारत के लीड विश्वविद्यालय में या महाविद्यालय में एक Assistant Professor के रूप में नियुक्ति पाकर जो है आप अपना खुद और देश की सेवा करने में आपका योगदान रहे। Thank you.